यहाँ पे हमारे सामने कुछ क्वेश्चंस हैं और हमसे कहा गया कि ये सारा कुछ पढ़ने के बाद अब इन्हें हम सॉल्व करते हैं। तो आपको कई सारे क्वेश्चन दिख रहे होंगे, तो आप घबराइए नहीं, हम सारे नहीं सॉल्व करेंगे। एक्चुअली मैं अपना काम कम कर रहा हूँ, मैं कुछ क्वेश्चन सॉल्व करूँगा और बाकी चाहूँगा कि आप खुद से ट्राई करें। जो डिफिकल्ट लग रहा है देखने में, ऐसा कोई डिफिकल्ट है नहीं, जो बड़े बड़े एक्सप्रेशन दिख रहे हैं उसको हम अभी मिलकर सॉल्व कर लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। Write the following in a more condensed form, more condensed form by leaving out a multiplication symbol. यहाँ पे आपको चार क्वेश्चन दिए हुए हैं, हमसे बस इतना कह दिया गया है कि ये जो भी एक्सप्रेशन हमको दिख रहा है इसको जितना सिंप्लीफाई करके, जितना छोटा करके हम लिख सकते हैं उसको लिख देना है हमको, एकदम छोटे से कंडेंस्ड फॉर्म में। यही मतलब हुआ इसका। पहला देखते हैं, ये है two times two times eleven times x, two times eleven times x. अब टू टाइम्स इलेवन क्या होता है, ट्वेंटी टू, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ट्वेंटी टू टाइम्स एक्स। अब जनरली जब हम एक कोफिशिएंट और एक वेरिएबल को साथ में लिखते हैं तो उसके बीच का मल्टीप्लिकेशन सिंबल नहीं लगाते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूं टू इंटू एक्स, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ टू एक्स। अक्सर आपने ऐसा भी देखा होगा कि हमने कुछ ऐसा लिखा है कि three into two into four into x. तो यहाँ पे जो ये आपको डॉट्स दिख रहे हैं इसका मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। थ्री टाइम्स टू हो गया सिक्स, सिक्स टाइम्स फोर हो गया ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर एक्स के बराबर। यहाँ पे आपको क्लियरली दिया हुआ है one point three five multiplied by y। अब देखिए अगर डेसिमल होता है तो वो जनरली नीचे में होता है, जनरली वन के ठीक नीचे बेस में लिखा रहेगा वो पॉइंट, लेकिन जो मल्टीप्लिकेशन है वो बीचों बीच वो डॉट रहता है। तो ये भी एक तरीका है समझने का कि वो डेसिमल है या फिर मल्टीप्लिकेशन है। तो ये हो जाएगा one point three five times y, तो इसको तो मैं सीधे ऐसे लिख सकता हूँ one point three five y। ये हो गया इसका कंडेंस्ड फॉर्म। वैसे यहाँ पे आते हैं three times one by four, three times one by four, तो इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि ये है three by one into one by four. अब थ्री इंटू वन होता है थ्री और फोर इंटू वन होता है फोर, तो ये हो जाएगा थ्री बाई फोर के बराबर। और फाइनली यहाँ पे आए अगर हम तो one by four times z, one by four times z, इसको ऐसे सोच लीजिए कि ये लिखा है one by four times z by one और इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, z into one हो गया z और फोर इंटू वन हो गया फोर, तो ये हो जाएगा हमारा z by four के बराबर। थोड़ी सी घिचपिच हो गई यहाँ पे, बट I think आपको समझ में आ गया होगा जो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो उसने हमसे कहा है कि evaluate the following expressions for a equals to minus three. अब हमको सिंपल शब्दों में बस इतना सा करना है कि ए की जगह माइनस थ्री रखना है, बी की जगह टू रखना है, सी की जगह फाइव रखना है और डी की जगह माइनस फोर रखना है। चार चार वेरिएबल यहाँ पे दे दिए हैं बस। लेकिन अच्छी बात यह है कि हमें लिख दिया गया है कि हमें क्या क्या रखना है, क्योंकि चारों वेरिएबल के वैल्यूज़ मुझे एक साथ तो याद नहीं रहते। तो ये है two A plus three B, A की वैल्यू है माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा two into minus three, two into minus three plus of three times B, यानी थ्री टाइम्स बी की वैल्यू है टू, तो यहाँ मैं टू डाल दूंगा। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी टू टाइम्स माइनस थ्री हुआ minus six plus of three times two हो गया सिक्स। छः रुपये का कर्ज और छः रुपये मेरे अपने, तो ये दोनों आपस में कैंसिल होके मुझे ज़ीरो दे देंगे। तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। उसी तरीके से आप बाकी एक्सप्रेशन भी कर सकते हैं, बस जो जो वेरिएबल दिया हुआ है वहाँ उसके वैल्यूज़ डाल दीजिए और आप सॉल्व कर दीजिए, आपका सोल्यूशन आ जाएगा। जैसे यहाँ पे एक बड़ा सा एक्सप्रेशन मुझे दिख रहा है, चलिए इसको करके देखते हैं। A minus four B divided by three C plus two D, यानी इसका मतलब हुआ a minus four b, a की जगह हम डालते हैं minus three minus four times B, B की वैल्यू है टू, तो हमने यहाँ पे टू डाल दिया, divided by divided by three times C, three times five, यानी कि three times five plus of two times D, D की वैल्यू है माइनस फोर, तो यहाँ आ जाएगा माइनस फोर। अब देखते हैं इसकी वैल्यू क्या आती है। माइनस थ्री तो ज्यों का त्यों आ जाएगा, फोर टाइम्स टू, एक्चुअली में कहें तो माइनस फोर इंटू टू यानी माइनस एट हो जाएगा ये, divided by three times five होता है फिफ्टीन और टू टाइम्स माइनस फोर होता है माइनस एट। माइनस थ्री और माइनस एट दोनों मिलके मुझे दे देंगे minus eleven divided by fifteen में से आठ घटाना है तो मुझे मिल जाएगा सेवन। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी minus of eleven by seven. बाकी तो आप खुद भी कर सकते हैं, तो मैं सारे क्वेश्चंस यहाँ पे नहीं करूँगा। और मैं चाहूँगा कि आप इसी मोमेंट पे इस वीडियो को यहीं पे पॉज करके यहाँ तक ट्राई कर लीजिए और फिर हम और फिर मेरे साथ आगे बढ़िएगा। अब हम इस स्क्रीन को थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, ठीक है, चलिए। अब यहाँ पे हमसे फिर से सेम चीज़ कह दी गई है कि x की जगह x, x की जगह माइनस वन डालना है, y की जगह टू डालना है, z की जगह माइनस थ्री डालना है और w की जगह फोर डालना है और इन सारे बड़े बड़े एक्सप्रेशंस के वैल्यू निकालने हैं।
तब हम इनमें से कोई एक बड़ा वाला जो बड़ा बड़ा दिख रहा है, जो कि भारी नहीं है, बस बड़ा बड़ा दिखने में है, उसे उठा लेते हैं। जैसे कि मान लेते हैं हम कुछ ये वाला उठा लेते हैं, z की पावर थ्री प्लस w की पावर थ्री डिवाइडेड बाई z की पावर थ्री माइनस w की पावर थ्री। तो इसको यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। Z की पावर थ्री यानी क्या, माइनस थ्री, z की जगह माइनस थ्री डाल देते हैं क्योंकि z का वैल्यू है माइनस थ्री, माइनस थ्री की पावर थ्री प्लस w की पावर थ्री, अब w है हमारा फोर, तो ये हो जाएगा फोर की पावर थ्री डिवाइडेड बाई z की पावर थ्री फिर से, यानी कि माइनस ऑफ थ्री की पावर थ्री, लेकिन यहाँ प्लस की जगह माइनस है, ये हो जाएगा माइनस ऑफ w की पावर थ्री यानी कि फोर की पावर थ्री। बस अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। माइनस थ्री की पावर थ्री का मतलब हुआ minus three into minus three into minus three, minus three into minus three हो गया नाइन, नाइन इंटू माइनस थ्री हो गया minus twenty seven, plus of four की पावर थ्री यानी फोर इंटू फोर इंटू फोर, जिसकी वैल्यू होती है फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर ज़ा sixty four, divided by minus three to the power three फिर से, जो कि हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया ही हुआ है, तो ये हो जाएगा minus twenty seven minus of four की पावर थ्री, जिसकी वैल्यू सिक्सटी फोर आई थी। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, यानी कि सिक्सटी फोर में से मुझे ट्वेंटी सेवन घटाना है, यानी कि सिक्सटी फोर में से अगर मैं थर्टी घटाऊं तो मुझे मिल जाएगा थर्टी फोर, लेकिन मुझे उसमें तीन और ऐड करना होगा क्योंकि मुझे ट्वेंटी सेवन ही घटाना था, तो मुझे सिक्सटी फोर में से ट्वेंटी सेवन घटाना है। यानी इसको मैं ऐसे भी सोच सकता हूँ कि सिक्सटी फोर में से मैं थर्टी घटा के उसमें थ्री और ऐड कर दूँ, तो सिक्सटी फोर से मैं अगर मैं थर्टी हटाता हूँ तो मुझे मिल जाएगा थर्टी फोर, थर्टी फोर में अगर मैं थ्री और ऐड करता हूँ तो मुझे मिल जाएगा thirty seven, thirty seven divided by minus twenty seven minus sixty four. Negative term से दोनों आपस में जुड़ जाएंगे। तो हम क्या करते हैं कि दोनों को पहले ऐड कर देते हैं और फिर नेगेटिव का सिंबल लगा देंगे। तो ये हो जाएगा सिक्सटी फोर और ट्वेंटी सेवन दोनों को हमने ऐड किया तो हो जाएगा सेवन और फोर इलेवन, वन कैरी, सिक्स और टू एट और वन नाइन, ये हो जाएगा नाइन्टी वन, और चूंकि दोनों नेगेटिव है तो ये हो जाएगा माइनस नाइन्टी वन। अब अगर मैं ऊपर और नीचे माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दूं, ऊपर और नीचे अगर मैं माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो मेरे पास आ जाएगा minus of thirty seven, minus of thirty seven divided by minus ninety one times minus one यानी कि नाइन्टी वन। तो इसकी वैल्यू फाइनली आ जाएगी minus thirty seven by ninety one. आप शायद सोच रहे होंगे कि मैंने आंसर को यहीं पे क्यों नहीं छोड़ दिया, मैंने क्यों माइनस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया। तो कह सकते हैं परंपरा, मतलब जनरली जब भी हमारा आंसर आता है हम चाहते हैं कि हमारा नेगेटिव साइन न्यूमरेटर के साथ रहे ताकि वो हमको दिखने में थोड़ा अच्छा लगे। आंसर ये भी सही है और एक्चुअली में इसमें और इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों सेम ही चीज़ है, लेकिन जनरली जो हम अभी तक Math में फॉलो करते आए हैं बस उसी के लिए हम नेगेटिव साइन को न्यूमरेटर के साथ जोड़ना ज़्यादा पसंद करते हैं।
उसी तरीके से आप बाकी कर सकते हैं, जैसे कि अगर मैं यहाँ से ये एग्जाम्पल उठाऊं, two x square minus three x square plus five x minus four. चलिए इसको यहाँ पे करते हैं, two x square minus three x square plus five x minus four. अब इसमें हमको x की जगह वैल्यू डालना होगा माइनस वन, लेकिन वो डालने से पहले मुझे एक इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पे ये दिख रही है कि ये वाली टर्म और ये वाली टर्म तो लाइक टर्म्स हैं, दोनों के वेरिएबल पार्ट तो सेम है। तो टू टाइम्स माइनस थ्री होता है माइनस वन, तो ये हमें दे देगा minus of one times x square, यानी कि minus x square plus five x minus four. आप चाहें तो इसको ऐसे नहीं भी कर सकते थे, आप सीधे इस एक्सप्रेशन में x का वैल्यू डालते तो भी आपका आंसर सेम आता, कुछ चेंज नहीं होगा। एक्चुअली में चलिए हम करके ही देख लेते हैं इस चीज़ को। तो अगर मैं यहाँ पे x का वैल्यू डालूँ तो मुझे क्या मिलेगा, two times minus one whole square minus three times minus one whole square plus of five times minus one minus of four. इसको आगे सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा टू टाइम्स माइनस वन का होल स्क्वायर होता है वन, टू टाइम्स वन हो जाएगा टू, माइनस माइनस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा one, minus three times one हो जाएगा minus of three, five times minus one हो जाएगा माइनस फाइव और माइनस फोर तो आ ही जाएगा। तो ये हो गया हमारे पास टू में से हमको तीन रुपये का कर्ज, पाँच रुपये का कर्ज और चार रुपये का कर्ज घटाना है। तो फाइव और थ्री एट, एट और फोर ट्वेल्व, यानी कि हमारे पास टोटल बारह रुपये का कर्ज है और दो रुपये मेरे अपने हैं, तो मेरे पास टोटल दस रुपये का कर्ज बच जाएगा, यानी कि इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस ऑफ टेन। अब सेम यहाँ पे करके देखते हैं, अगर यहाँ पे मैं x की जगह माइनस वन डालूँ तो क्या मिलेगा मुझे। अब ये माइनस तो यहाँ पे है ही, तो वो माइनस में लिख लेता हूँ, minus of minus one whole square. यहाँ इस बात का ध्यान रखिए कि मैं x की जगह माइनस वन डाल रहा हूँ, तो अगर आपके मन में ये विचार आ रहा है कि माइनस तो यहाँ पे पहले से ही है तो मैं फिर से माइनस क्यों लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे बस ध्यान दीजिएगा कि ये माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर है, यानी ये minus of one times x square है, ये माइनस वन इस एक्स स्क्वायर का पार्ट नहीं है। इस x की जगह मुझे माइनस वन डालना है, बाकी और किसी भी चीज़ से मुझे छेड़खानी नहीं करनी है। तो ये हो जाएगा minus of minus one times whole square plus of five times minus one minus of four. अब इसको सॉल्व करते हैं, माइनस वन का होल स्क्वायर होता है one, one times minus one हो जाएगा minus of one plus of five times minus one यानी कि माइनस फाइव और माइनस फोर तो है ही। एक रुपये का कर्ज, पाँच रुपये का कर्ज, चार रुपये का कर्ज, टोटल कर्ज कितने हो गए मेरे पास, फाइव और फोर नाइन और वन टेन, यानी कि दस रुपये का कर्ज, नेगेटिव टेन। अब आप ऐसे करें या ऐसे करें, आपका वैल्यू सेम आ रहा है। इसी तरीके से आप बाकी भी कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं आएगी। और मैं चाहूँगा कि इस पॉइंट पे आप इस वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक तो ज़रूर ही कर लें। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे, तो इसके लिए थोड़ी सी हम जगह बना लेते हैं।
The weekly cost C of manufacturing X remote controls is given by the formula C is equal to 2000 plus 3x. C जो है कॉस्ट प्राइस है, यहाँ पे इसको डार्क से डिनोट करते हैं। ये जो C है ये cost price, cost price show कर रहा है किस चीज़ का, X रिमोट कंट्रोल्स का, कि X number of remote controls बनाने के लिए मुझे जितना पैसा लगेगा वो C की बराबर है। और उसको उसने किस फॉर्मूला से शो किया है, इस फॉर्मूला से। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप बड़े ध्यान से इसका मतलब समझ लें, क्योंकि एक बहुत सही एग्जाम्पल है कि कैसे आप मैथमेटिकल चीज़ों को फॉर्मूले के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं और क्यों हम Algebra पढ़ते हैं, इसका भी ये बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। अब यहाँ पे ये कुछ रिप्रेजेंट कर सकता है, जैसे कि हो सकता है कि एक रिमोट बनाने के लिए आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का बेस प्राइस लगता है कि आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का तो खर्चा आएगा ही पक्का से पक्का, प्लस थ्री एक्स, यानी क्या कि अगर मैं एक रिमोट बना रहा हूँ तो थ्री टाइम्स वन यानी कि मुझे तीन रुपये और देने पड़ेंगे। यहाँ पे डॉलर्स लिखा हुआ है, चलिए हम लोग इसको रुपए मान लेते हैं, रुपीस, रुपीस, ताकि हम लोग ज़्यादा रिलेट कर सकें इससे। थ्री टाइम्स वन, अगर मैं दो रिमोट बनाता हूँ तो ये हो, तो दो हज़ार का कॉस्ट तो लगेगा ही, लेकिन मैं साथ साथ बना रहा हूँ तो मुझे थ्री टाइम्स टू यानी कि छः रुपये और ज़्यादा लगेंगे। तो इस पूरे चीज़ को ये एक फॉर्मूला अकेले अकेले रिप्रेजेंट कर रहा है। तो मैं बस चाहता हूँ कि आप Algebra के इस ब्यूटी को देखें यहाँ पे। आई थिंक हम टॉपिक से कुछ ज़्यादा ही भटक गए, हमें वापस टॉपिक पे आना चाहिए कि जो सी कॉस्ट है वो एक्स रिमोट्स का इस फॉर्मूला के थ्रू दिया है। अब हमसे क्या पूछा गया है कि what is the cost of producing one thousand remote controls, कि एक हज़ार रिमोट कंट्रोल बनाने के लिए कितना पैसा लगेगा। तो बस सिंपल सी बात है कि यहाँ पे ये एक्स की वैल्यू वन थाउजेंड दे दी गई है कि हमको एक हज़ार रिमोट बनाना है और ये सी उस एक हज़ार रिमोट कंट्रोल्स का प्राइस बताएगा। तो इस फॉर्मूले को पहले हम यहाँ लिखते हैं C is equal to two thousand, two thousand plus three times X. अगर हमको ये पता करना रहता कि एक रिमोट में कितना प्राइस लग रहा है तो हम एक्स की जगह वन डाल देते हैं। अब हमको पता करना है कि हज़ार रिमोट में कितना प्राइस लग रहा है, तब हम एक्स की जगह, एक्स की जगह हम लोग वन थाउजेंड डाल देंगे। तो देखते हैं क्या वैल्यू आता है। तो ये हो जाएगा two thousand, two thousand plus three times three times one thousand. अब बोर्डमास रूल के अकॉर्डिंग पहले हमको मल्टीप्लिकेशन करना होगा, तो थ्री इंटू वन थाउजेंड हो जाएगा थ्री थाउजेंड और थ्री थाउजेंड प्लस टू थाउजेंड मुझे दे देगा फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड रुपीस, यानी कि मुझे एक हज़ार रिमोट बनाने के लिए पाँच हज़ार रुपये लगेंगे। और सेकेंड क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि दो हज़ार रिमोट बनाने के लिए कितने पैसे लगेंगे।
इस x की जगह मैं 2000 डाल दूंगा। तो देखते हैं हमें क्या मिलता है। तो ये हो जाएगा 2000 प्लस ऑफ 3 टाइम्स 2000, 2000 इमोट हमें बनाने हैं, तो हमने तो हमने x की जगह 2000 रख दिया। तो ये हो जाएगा 2000 प्लस ऑफ 3 टाइम्स 2000 यानी कि 6000, 6000 प्लस 2000 होता है 8000 रुपीस, 8000 रुपीस। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। The volume of a box without a lid is given by the formula V is equal to 4 times x times 10 minus x whole square, where x is the length. यहाँ पे ये जो x है, ये जो x है ये लेंथ डिनोट कर रहा है, and V is the volume in cubic inches, और ये जो V है ये वॉल्यूम डिनोट कर रहा है। What is the volume when x is equal to 2? तो जब वो बॉक्स की लेंथ, तो जब वो बॉक्स की लेंथ 2 इंचेस होगी तब उसका वॉल्यूम क्या होगा वो हमें इस फॉर्मूला को देख के बताना है। तो चलिए कर लेते हैं इसको यहाँ पे। तो v हमें दिया हुआ है v is equal to 4 times x times 10 minus x whole square. अब पहला हमको दिया है कि x की जगह 2 रख दो, यानी कि वो बॉक्स जो है 2 इंच लंबा है। तो चलिए वॉल्यूम निकाल लेते हैं। तो हमारा v हो जाएगा, v जो है हमारा हो जाएगा 4 times 2 times 10 minus 2 whole square, यानी कि पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 4 टाइम्स 2 टाइम्स 10 माइनस 2 होता है 8, ये हो जाएगा 8 का होल स्क्वायर, यानी कि ये हो गया 4 टाइम्स 2 टाइम्स 8 का स्क्वायर होता है 8 इंटू 8 यानी कि 64। इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, 4 टाइम्स 2 हुआ 8, 8 टाइम्स 64 हो जाएगा। चलिए इसको यहाँ पे कर लेते हैं, 64 इंटू 8 हमें दे देगा 8 4 ज़ा 32, 3 कैरी, 8 6 ज़ा 48, 49, 50, 51, 5 1 2, यानी कि उस बॉक्स की वॉल्यूम हो जाएगी 512 cubic inches, cubic inches, cubic inches. थोड़ा माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे जगह की कमी हो गई है, तो I think आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। वैसे ही अगर हमें x इक्वल्स टू 3 के लिए कैलकुलेट करना होगा तब हम क्या करेंगे, x की जगह 3 कैलकुलेट करेंगे। और मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले आप वीडियो को यहाँ पे पॉज कर दें और ये सेम काम x इक्वल्स टू 3 के लिए करें और वॉल्यूम पता करें उसका। I hope आपने किया होगा। मैं इसे सॉल्व नहीं करूँगा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप करें, और बस हम इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।